आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. ब्रेक से पहले हमने आपको अखिलेश यादव की बात सुनाई थी, जिसमें उनसे सीधा सवाल हुआ, आपका कांग्रेस के साथ गठबंधन होगा या नहीं होगा। अखिलेश यादव ने बिल, कहा बिल्कुल होगा और आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलेगी। पहली बार उन्होंने स्पष्ट तौर पर इस समझौते को लेकर के कोई पॉजिटिव बात कही है और बिल्कुल स्पष्ट कहा कि हमारा गठबंधन होने जा रहा है। अब हमें जो खबर मिल रही है वो ये ये बात जो बन रही है उनकी और कांग्रेस के बीच में, दरअसल इसके पीछे प्रियंका गांधी वाड्रा का रोल है। प्रियंका गांधी वाड्रा ने अखिलेश यादव से बात की, ये हमें खबर मिल रही है और इसके बाद ये डील हो पाई है उनकी और कांग्रेस पार्टी के बीच में। डील के मुताबिक 16 से 18 सीटों पर कांग्रेस पार्टी को देने पर अखिलेश यादव राजी होंगे और कांग्रेस इससे ज्यादा की डिमांड नहीं करेगी। एक से दो सीट पर बातचीत अभी भी जारी है, बाकी तय हो चुकी हैं सीटें और आज शाम तक इस पर कोई निर्णय हो जाएगा और कुछ सीटों का भी इसमें जिक्र किया जा रहा है। तो आखिरकार इसमें हस्तक्षेप करना पड़ा प्रियंका गांधी वाड्रा को कि अखिलेश यादव से बात करके वो कोई समझौता कराएँ, वरना ऐसा लग रहा था कि ये शायद बाकी दलों की तरह इससे ये ये भाई कांग्रेस पार्टी भी समझौते से बाहर होने जा रही है। एक बार हम चलते हैं, विजय लक्ष्मी हमारी सहयोगी जुड़ गई हमारे साथ। विजय लक्ष्मी, बताइएगा जरा कैसे बन रही है बात कांग्रेस और सपा के बीच में?
देखिए सौरभ, जो सूत्र बता रहे हैं कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने अखिलेश यादव से फोन पर बातचीत की और उसके बाद फाइनल जो डील सील हुई है सपा समाजवादी पार्टी के साथ कांग्रेस की, आज शाम तक उम्मीद की जा रही है कि एक फाइनल फैसला ले लिया जाए और जल्द सीटों का ऐलान भी कर दिया जाए। 16 से 18 सीटें कांग्रेस पार्टी के खाते में आएगी। पहले कांग्रेस पार्टी कह रही थी कि ऐसी तमाम सीटें कांग्रेस को दी जा रही हैं जहां पर कांग्रेस का बेस जो है बहुत मजबूत नहीं है, और अब सूत्र इस ओर इशारा कर रहे हैं कि कांग्रेस को वही सीटें मिल रही है जहां पर कांग्रेस को लगता है कि उसका जनाधार है और जहां पर वो एक मजबूत लड़ाई लड़ सकती है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कई सीटें हैं, हमें बताया जा रहा है सूत्रों के मुताबिक बिजनौर, अमरोहा जैसी सीट कांग्रेस पार्टी को मिल सकती है। इसके अलावा झांसी कांग्रेस पार्टी को मिल सकती है। बुलंदशहर, मथुरा जैसी सीटों पर समाजवादी पार्टी जो है अपना उम्मीदवार उतार सकती है। इसके अलावा श्रावस्ती एक सीट है जिस पर कांग्रेस पार्टी चाहती है कि वो उसको दी जाए। कांग्रेस को लगता है कि कांग्रेस का मजबूत जनाधार है और वहां पर कांग्रेस के पास चेहरा भी है मजबूत, इसलिए कांग्रेस पार्टी श्रावस्ती भी मांग रही है। हालांकि उसको लेकर के अभी जो सूत्र बता रहे हैं कि बातचीत जो है वो सपा और कांग्रेस के बीच में चल रही है। इसके अलावा मुरादाबाद मंडल, सौरभ, क्योंकि कांग्रेस पार्टी चाहती है कि हर मंडल में उसका प्रेजेंस रहे और जो मजबूत जनाधार वाली सीटें हैं वो उसको लड़ने को मिले, ताकि बाद में एम्बेरसमेंट कांग्रेस पार्टी को ना हो। ऐसे लिए इन्हीं तमाम सीटों के लिए नेगोशिएशन जो है वो शुरू से चल रहा था, लेकिन इनमें से कुछ सीटें ऐसी थी जो समाजवादी पार्टी कांग्रेस को नहीं देना चाहती थी। अब हमें जो जानकारी मिल रही है कि प्रियंका गांधी और अखिलेश यादव की बातचीत हुई है फोन पर और उसके बाद फाइनल डील सील जो हुई है उसमें 16 से 18 सीटें कांग्रेस पार्टी के खाते में आएंगी।
एक दो सवाल है विजय लक्ष्मी, और एक तो ये कि इसमें प्रियंका गांधी वाड्रा को आखिर क्यों हस्तक्षेप करना पड़ा कांग्रेस पार्टी की तरफ से? राहुल गांधी तो यात्रा निकाल रहे हैं, फाइनल अथॉरिटी एक किस्म से तो राहुल गांधी ही है ऐसे निर्णय लेने के लिए, और वो यूपी में ही है, लेकिन बात करती हैं प्रियंका।
देखिए सौरभ, प्रियंका गांधी वाड्रा जो सूत्र हमें बता रहे हैं कि पूरा जो समाजवादी पार्टी के साथ सीटों का निगोशिएशन रहा वो पूरे प्रोसेस में इन्वॉल्व रही। जितने भी दौर की बातचीत है, हुई कांग्रेस और सपा के बीच में, उसमें जो पार्टी के यूपी के इंचार्ज हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं अविनाश पांडे, वो पहले समाजवादी पार्टी से बात करते थे और फिर प्रियंका गांधी वाड्रा से डिस्कशन होता था और फिर उसी के बाद कांग्रेस पार्टी की तरफ से कांग्रेस का पक्ष जो है वो कन्वे किया जाता था समाजवादी पार्टी को। तो प्रियंका गांधी जो है वो एक तरीके से बैकडोर से चीजें जो है वो देख रही थी, लेकिन आज जो है उन्होंने परोक्ष रूप से अखिलेश यादव से बात की, क्योंकि पिछले दो तीन दिनों से इस तरह की खबरें भी चलने लग गई थी कि अब शायद अलायंस ना हो, अलायंस टूट जाए, कांग्रेस और सपा की बात नहीं बन रही है। एक खराब परसेप्शन इंडिया अलायंस को एक जोल्ट के तौर पर ये तमाम चीजें देखी जा रही थी।
जी।
शायद यही वजह होगी कि प्रियंका गांधी वाड्रा ने अब खुद, अभी इससे पहले वो अपनी पार्टी की जो इकाई है उसी से बातचीत कर रही थी, उस लेवल पर एंगेज थी, इन्वॉल्व थी, लेकिन अब सीधा उन्होंने अखिलेश से बात की ताकि इस डील को सील किया जा सके और इसका अनाउंसमेंट किया जा सके, ताकि जो परसेप्शन के तौर पर जो नैरेटिव चल रहा है कि इंडिया अलायंस को एक के बाद एक तमाम राज्यों से झटका मिल रहा है, उसको रोका जा सके।
बहुत शुक्रिया विजय लक्ष्मी आपका। तो कांग्रेस पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच कर समझौता हो सकता है, गठबंधन आज फाइनल हो सकता है, शाम तक इस पर खबर आ सकती है। विजयलक्ष्मी ने जैसा बताया, कांग्रेस पार्टी के खाते में अमरोहा, बिजनौर, सहारनपुर, झांसी जैसी सीटें भी जा सकती हैं, जबकि बुलंदशहर बुलंदशहर और मथुरा ये समाजवादी पार्टी अपने पास सीटों को रख सकती है। लेकिन इसमें हस्तक्षेप करना पड़ा प्रियंका गांधी को सीधे और अखिलेश यादव से फोन पर बात करनी पड़ी, वरना ऐसा लग रहा था कि यह गठबंधन शायद नहीं हो पाएगा। हर्षवर्धन जी।
नहीं, मुझे लगता है कि एक जो कई बार ये बात सामने आती है पिछले कुछ समय से, तो प्रियंका जी एकदम परिदृश्य से बाहर थी। अभी तक कोई प्रियंका जी ने ऐसा कुछ बहुत साबित नहीं किया है, क्योंकि पिछली बार भी हमने देखा था कि उत्तर प्रदेश में जो प्रभारी नहीं तो सीटें आधी हो गई, लेकिन राहुल जी की सीट हारी। लेकिन एक बात मुझे लगती है, और मैं गांधी परिवार के भीतर का बहुत कुछ नहीं जानता हूं, लेकिन आप देखिए इस पूरी यात्रा में आपको प्रियंका गांधी की कोई भूमिका नहीं दिखी। रायबरेली अमेठी में होना था, उसी वक्त उनका स्वास्थ्य खराब हुआ, ईश्वर करे वो जल्द स्वास्थ्य लाभ करें। क्या इतनी तबीयत खराब हो गई थी कि वो नहीं जा पाई? और जब इस यात्रा की हम बात करते हैं तो जहां जहां से यात्रा गुजरी कुछ न कुछ टूटा। अब कुछ जुड़ने की बात आ रही तो वहां प्रियंका गांधी इनिशिएट कर रही है। मैं ये समझ नहीं पाता, अगर कांग्रेस पार्टी के भीतर, ये मेरी उत्कंठा भी है, ये मैं जानना चाहता हूं, ये मैं विश्लेषण नहीं कर रहा हूं, कि अगर प्रियंका जी इतना फेविक्विक फैक्टर हैं, जोड़ सकती हैं, बाहर के नेताओं को बुला सकती हैं, अपनी पार्टी में जब मुश्किल होती है तो वो समझा लेती हैं, ऐसी खबरें बार बार आती है, तो कौन सी वो ताकतें हैं कांग्रेस के भीतर जो प्रियंका गांधी वाड्रा को आगे नहीं आने देती? क्योंकि बार बार ये कहा जाता है कि राहुल गांधी के बाद अब कोई और नहीं आएगा, फिर राहुल गांधी आ जाते हैं, राहुल गांधी कुर्सी से उतरते हैं, कह देते हैं गांधी परिवार का कोई नहीं होगा, तब भी ये कहा गया था कि प्रियंका गांधी को रोकने के लिए। तो कौन से वो सलाहकार हैं, कौन लोग हैं जो किसी भी कीमत पर प्रियंका गांधी को कांग्रेस की मेन स्ट्रीम में नहीं आने देना चाहते? ये सवाल जरूर कांग्रेसियों के मन में आ रहा होगा।
इस ऐसा किसी सलाहकार की तो हिम्मत नहीं हो सकती कि प्रियंका गांधी को रोक ले।
नहीं, लेकिन पिछले कुछ समय के आप घटनाक्रम देखिए, आप अगर उस घटनाक्रम को देखें, और मैं तो 2012 से ये घटनाक्रम लगातार देख रहा हूं, क्या प्रियंका गांधी, और आप कुछ भी कहें, लेकिन क्या कांग्रेस पार्टी की इतने बड़े स्पेक्ट्रम में एक लोकसभा सीट उनके लिए नहीं थी? फिर चर्चा होती है कि अच्छा राज्यसभा से भेजी जाएंगी, फिर वो वहां भी नहीं होती। अध्यक्ष पद से राहुल गांधी 2019 में जब हार कर हटते हैं तो पहले ही राइडर लगा देते हैं गांधी परिवार का कोई नहीं हुआ, लेकिन जब bharat jodo nyay yatra हो, bharat jodo nyay yatra है, तो फिर राहुल गांधी आ जाते हैं।
हम्म।
तो कुछ तो है, वो कौन सा प्ले है गांधी परिवार के भीतर के लोग बता पाएंगे।
नहीं और सा, नहीं, सारी गठबंधन की बैठकों में तो राहुल गांधी बैठते हैं ना, खड़गे साहब के साथ, सोनिया जी के साथ, प्रियंका गांधी तो उसमें नहीं होती हैं। लेकिन यूपी का फैसला कराने के लिए प्रियंका जी को आगे, आगे आना पड़ा। राहुल गांधी ने क्यों नहीं बात कर ली अखिलेश यादव से?
देखिए, मुझे लगता है कि ये तो कांग्रेस के भीतर क्या फैसला हुआ है उनको देखना है, लेकिन मैं शायद ये नहीं कहना चाहूँगा कि कोई जो हर्षवर्धन जी जिसकी तरफ बहुत इशारा कर रहे हैं, साफ साफ नहीं, साफ साफ उतना नहीं बोल रहे हैं कि दोनों भाई और बहन के बीच में कोई टकराव है या कोई मनमुटाव है, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ है।
इशारा कर रहे हैं, बड़ा स्पष्ट इशारा कर रहे हैं।
ये ज़रूर होगा कि अगर जैसे पार्टियों में किसकी किसके साथ बेहतर ट्यूनिंग है, हो सकता है प्रियंका गांधी और जो अखिलेश यादव उनकी बेहतर ट्यूनिंग रही हो कभी और उन्होंने आपस में बात कर सकते हो, तो इसलिए हो सकता है कि बात जो है वो की जा रही हो दोनों के बीच में और समझौता करने को। वैसे भी हमने एक बार देखा ही था कि प्रियंका गांधी जो है उत्तर प्रदेश के सारे जो काम है उनको देख रही थी।
ठीक है,
ऐसा नहीं है कि वो पॉलिटिक्स में आना चाहेंगी तो उनको जो है कोई कांग्रेस में रोक लेगा, मुझे ऐसा नहीं लगता। और वैसे भी हाँ, कांग्रेस में चुनाव लड़ना
नहीं पॉलिटिक्स में तो हैं, अब वो चुनाव लड़ेंगे कि नहीं लड़ेंगे ये देखना है।
नहीं नहीं, सिर्फ चुनाव लड़ना ही नहीं है।
चाहेंगी तो रोक लेगा, ऐसा मुझे नहीं, मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होगा।
अगर, और ये पहली बार थोड़ी ना हुआ है, जब राजस्थान हुआ था तब सामने खबर आई थी, जब छत्तीसगढ़ हुआ था तब सामने खबर आई। तो हर जगह अगर वो मध्यस्थ की भूमिका में है तो वो मुख्य धारा में क्यों नहीं है, वो आगे क्यों नहीं है? और अगर महासचिव वो बन गई थी
चलें ठीक है,
देखिए,
तो उसके बाद क्यों नहीं उस स्थिति में
ठीक सर, आगे बढ़ता हूँ
पार्टियों की
आ पाई?
समय।
र्यूमर्स क्या होती हैं, पार्टियों की र्यूमर्स क्या बाहर आती हैं और पार्टियों में एक्चुअली क्या होता है, इसमें काफी फर्क होता है।
अब जरा हम बिहार की बात कर लेते हैं। बिहार में सरकार बदलने के बाद, नीतीश कुमार के इधर आ जाने के बाद एनडीए में प्रधानमंत्री मोदी पहली बार राज्य के दौरे पर जा रहे हैं और उनका कार्यक्रम जो है वो पूरी तरीके से अब सामने आ चुका है। बेतिया में वो एक सभा करेंगे, ये हमको पता चल रहा है। हमारे पॉलिटिकल एडिटर देवेंद्र पराशर जुड़ चुके हैं हमारे साथ, इस खबर पर आपको और अपडेट करेंगे। जी देवेंद्र, बताएं।
और तीन मार्च को सौरभ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेतिया में जाने वाले हैं, जहां पे बहुत सारे कार्यक्रम का, प्रोजेक्ट्स का वो शिलान्यास करेंगे। उसके बाद पब्लिक रैली भी होगी, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी होंगे। और ये बहुप्रतीक्षित रैली इस लिहाज से है कि तीन बार पहले इस रैली की तारीख को टाला गया था। सबसे पहले आपको ध्यान होगा कि तेरह जनवरी को बेतिया की रैली तय की गई थी प्रधानमंत्री मोदी की, उसके बाद दूसरी तारीख तय की गई थी सत्ताईस जनवरी को, और तेरह जनवरी की रैली जब आगे टाली गई सौरभ, तब उसी समय ये तय हो गया था कि जेडीयू और बीजेपी के बीच बातचीत शुरू हो गई है। नीचे के लोगों को इस बात की भनक नहीं थी, इसलिए अलग-अलग कारणों का हवाला देते हुए रैली को टालने की बात कही जाती थी। तो पहली रैली टली थी तेरह को, फिर सत्ताईस जनवरी को दूसरी तारीख थी वो भी टाल दी गई, चार फरवरी को तीसरी तारीख थी वो भी टाल दी गई।
अब जबकि नीतीश कुमार बीजेपी में आ चुके हैं तो 3 मार्च को बेतिया में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली होगी। बहुत सारे कार्यक्रम है, सरकारी कार्यक्रम है, उसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स का वो शिलान्यास करेंगे और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार भी वहां पर मौजूद रहेंगे। तो समझा जा सकता है कि नीतीश कुमार की मौजूदगी वो वजह थी, नीतीश कुमार के एनडीए में आने की वो वजह थी जिसके चलते पीएम मोदी की रैली की तारीखों को बार बार आगे बढ़ाया गया। इसके अलावा 5 मार्च को गृहमंत्री अमित शाह पालीगंज में जाने वाले हैं, पटना के नज़दीक है वो जगह पालीगंज, वहाँ पे जाने वाले हैं। तो बीजेपी ने अपनी पूरी ताकत एक तरह से झोंक रखी है बिहार को लेकर भी, और अब बड़े लेवल पर ये आगाज़ आप देख रहे हैं। सौरभ
जी, बहुत शुक्रिया देवेंद्र आपका इस पूरी जानकारी के लिए। तो बिहार जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उनका कार्यक्रम बता रहे थे देवेंद्र आपको। बात करते हैं दिल्ली के अरविंद केजरीवाल की। अरविंद केजरीवाल ने आज कहा कि सुप्रीम कोर्ट में कल भगवान मौजूद थे, चीफ जस्टिस की जुबान पर भगवान बैठे थे। दरअसल चंडीगढ़ के मेयर चुनाव पर जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया वो खुद भगवान ने सुनाया, ऐसा अरविंद केजरीवाल का आज कहना है। सुनाते हैं आपको उनकी बात।
जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मामला चला, हम लोग अदालतों को मंदिर की तरह मानते हैं। न्याय देना भगवान का काम है, न्याय भगवान देता है। इसलिए जज को भगवान का, जब जज अपनी कुर्सी पे बैठ के फैसले सुनाता है तो कहा जाता है कि एक तरह से भगवान फैसला सुना रहा है। लेकिन कल जो कुछ सुप्रीम कोर्ट के अंदर घटा वो उससे कुछ ज़्यादा ही बड़ा था। ऐसे लगा जैसे उस सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी कहीं ना कहीं श्री कृष्ण मौजूद थे। ऐसे लगा जैसे वहां सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी भगवान मौजूद थे। ऐसे लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के अंदर भगवान बोल रहे थे। ऐसे लगा जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के जुबान के ऊपर भगवान बैठे हुए थे, भगवान उनके जरिए बोल रहे थे। तो ये जो कल पूरा घटनाक्रम हुआ वो ये दिखाता है कि अब हम सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया इस सदन के माध्यम से हम लोग हम इस सदन के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, उस पूरी बेंच का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, खासकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का शुक्रिया अदा करना चाहते हैं जिन्होंने इतने कठिन समय के अंदर हमारे देश को जनतंत्र को बचाने का काम किया।
अब जरा दिल्ली में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच गठबंधन होगा या नहीं होगा, इसको लेकर के खबर है वो आपको बता दें। आप और कांग्रेस के बीच सीट शेयरिंग पर बात बन गई है, ऐसी खबर आ रही है। और ये पता चल रहा है कि कांग्रेस के महासचिव केसी वेणुगोपाल के घर पर आम आदमी पार्टी के नेता आतिशी और सौरभ भारद्वाज उनसे मिले थे और इस बैठक में ही ये बातचीत हुई जिसमें ऐसा माना जा रहा है कि दिल्ली की सात सीटों को लेकर के सहमति बन गई है। इसके अलावा हरियाणा, गुजरात और पंजाब को लेकर भी बात हुई है। पंजाब में हालाँकि दोनों पार्टियाँ ये कह रही हैं कि उनको गठबंधन की जरूरत भी नहीं है और वहाँ की दोनों यूनिट भी ये नहीं चाहती हैं, इसलिए वहाँ गठबंधन नहीं होगा। लेकिन हरियाणा में, गुजरात में और दिल्ली को लेकर के जो समझौता हुआ है वो जल्द उसका ऐलान किया जा सकता है। समीर जी, तो मतलब कांग्रेस और आपकी बीच ही बात बन रही है समाजवादी पार्टी के साथ साथ।
आ, बिल्कुल, मुझे लग रहा है कि जिस हिसाब से कल सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया था और पंजाब में जिस तरह से चंडीगढ़ में मेयर का चुनाव दोनों ने मिलकर जीता, तो उन्हें लग रहा होगा कि अगर मिलकर हम पंजाब में अगर चुनाव लड़ते हैं, हरियाणा में मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो किस सीटें बढ़ा सकते हैं। देखिए, पंजाब में तो वैसे भी कांग्रेस बहुत मजबूत स्थिति में अपने आप को महसूस कर रही थी, आम आदमी पार्टी मजबूत है, तो वहाँ सीटों का बंटवारा आना बहुत मुश्किल था। मुझे लग रहा है वो दोनों दलों को समझ में आ गया कि पंजाब में सीटों का बंटवारा होगा नहीं, इससे बेहतर है दोनों अलग अलग लड़े। लेकिन मुझे लग रहा है कि हरियाणा के अंदर भी कांग्रेस सीटें दी है आम आदमी पार्टी को, दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस सीटें दे रही है, और गुजरात के अंदर आम आदमी पार्टी को सीटें मिल रही है। इसका मतलब यह तय है कि आने वाले दिनों में आम आदमी पार्टी कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी, उनका गठबंधन होगा। समाजवादी पार्टी के बाद एक बड़ा दल आम आदमी पार्टी अगर कांग्रेस के साथ गठबंधन कर रहा है तो मुझे लग रहा है कि ये एक विपक्ष के दृष्टिकोण से देखा है तो एक अच्छा सहयोग है कि कांग्रेस के लिए भी ऐसा लग रहा है कि अब आम आदमी पार्टी के साथ और उत्तर प्रदेश में अखिलेश के साथ वो अपनी स्थिति सुधार सकती है और ये दोनों दल भी कांग्रेस के साथ अपनी स्थिति को सुधार सकते हैं। मुझे लग रहा है समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन लगभग हो गया है, आम आदमी पार्टी के साथ भी कांग्रेस का गठबंधन लगभग तय हो गया है और आने आने वाले दिनों में सीटों का डिस्ट्रीब्यूशन भी सामने आ जाएगा।
जी आ, बहुत शुक्रिया आज Kahani Kursi Ki में आप लोगों का जुड़ने के लिए। हर्षवर्धन जी, Rahul जी, समीर जी, बहुत धन्यवाद आपका।